हे दोस्तों, welcome to study IAS. आज की वीडियो में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं यहाँ पे दोस्तों पब्लिक कंसल्टेंट्स जो हमारा national data governance framework policy आई है उसको लेके यहाँ पे आ रहा है। देखिए दोस्तों, बात दरअसल ऐसी है कि हमारी जो ministry of electronics and information technology है, ये यहाँ पे लोगों से फीडबैक और इनपुट्स ले रहे हैं अपने draft national data governance framework policy को लेके। इसका क्या मतलब हुआ, तो बेसिकली यहाँ पे अब जो पब्लिक है उसे इन्वॉल्व किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों जो फ्रेमवर्क है ये लोगों के लिए है, तो लोगों को पहले यहाँ पे बुला लिया जा रहा है कि आप लोग आइए, इन्हें देखिए, रिव्यू कीजिए और जो भी आपका फीडबैक है उसको दीजिए। उसके अनुसार ये लोग आगे कुछ पॉलिसी में चेंजेस या फिर कुछ चीज़ें और ऐड करनी है तो ये कर पाएंगे। ये काफ़ी अच्छी बात है दोस्तों कि पहले ही पॉलिसी अप्लाई होने से पहले ही हमारी गवर्नमेंट लोगों से पूछ रही है कि क्या ये आपके लिए ठीक है या फिर नहीं। ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है। इसी के बारे में वीडियो में हम लोग आगे डिस्कस करेंगे सारी बातें, तो वीडियो को दोस्तों पूरा देखिएगा। अब देखिए, मैं बता दूं कि इस बार Unacademy की बहुत अच्छी परफॉर्मेंस रही। काफ़ी सारे बच्चे हैं जो कि हमें Unacademy से टॉपर बनते हुए दिखाई देते हैं। 22 जून से दोस्तों जो नए बैचेज हैं सभी अपकमिंग ईयर के वो स्टार्ट हो रहे हैं, आप लोग जाके यहाँ पे खुद को अवेल कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज है जिसको आप लोग अवेल कर पाएंगे हमारा कोड यूज़ करके, और भी बेनिफिट आप लोग को मिलेंगे। साथ ही आप लोग के लिए यहाँ पे करंट अफेयर की मैगजीन भी अवेलेबल है, इसको भी आप लोग खरीद सकते हैं। 0% की ईएमआई दोस्तों, और 19 जून को सुबह 11 बजे आप लोग को देखने को मिलेगा UPSC CSE का GS Combat, जहां पे आप लोग को काफी कुछ एक्साइटिंग है, अवार्ड्स रिवॉर्ड्स जो हैं वो मिलेंगे। अब देखिए दोस्तों, ministry of state electronics and information technology के साथ साथ skill development and entrepreneurship ने हाईलाइट करा है कि जिस तरीके से रैपिड digitalization होता है, इसी तरीके से जो डेटा है उसके भी यहाँ पे कह सकते हैं कि डेटा पे भी कोई ना कोई प्रॉब्लम हो रही है। ऐसा है कि किसी का डेटा कोई और यूज़ कर लेता है तो उसको नुकसान पहुंचा सकता है। तो ये सारी दिक्कतें भी हुई हैं। जितना ज़्यादा हम लोग डिजिटल हुए हैं दोस्तों, तो उतनी ज़्यादा दिक्कतें भी हमें बढ़ती हुई दिखाई देती हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग डिजिटल हो रहे हैं तो काम जल्दी हो रहा है, काम तो जल्दी हो रहा है, पर यहाँ पे हैकिंग वगैरह आए दिन आप लोग को सुनने को मिला होगा कि किसी के अकाउंट से पैसे कट गए, किसी ने थोड़ा एक छोटा सा ओटीपी लिया और पूरे पैसे गायब अकाउंट से। तो ये सारी खबर हमें देखने को मिलती रहती है। या फिर ये मान लीजिए कि आप लोगों ने ये भी खबर सुनी होगी कि किसी की पूरी इन्फॉर्मेशन कहाँ है, वो क्या करता है, क्या नहीं करता है, कितना पैसा अकाउंट में है, कितना नहीं है, सब कुछ जो वो बताना भी नहीं चाहता है वो सब लोगों को पता लग जाता है। तो ये काफ़ी दिक्कत हमें जैसे हम लोग डिजिटल हुए हैं उसके साथ देखने को मिली है। दोस्तों गवर्नमेंट ये चाहती है कि एक ऐसा मॉडर्न फ्रेमवर्क लेके आए फॉर Data Governance को लेके, जो कि यहाँ पे अनेबल कर सके, काइनेमेटिक आप कह सकते हैं एक तरीके से काइनेटिक अनेबलर की तरह काम कर सके हमारे इंडिया के Digital Economy पर। ओके, तो इस तरीके से कुछ आप कह सकते हैं हमारी गवर्नमेंट ये चाहती है।
अभी देखिए दोस्तों, जो draft data governance framework policy है, इसके अंदर क्या आता है। पहले ही बात आती है दोस्तों इंडियन डेटा सेट प्रोग्राम के बारे में। ये दोस्तों यहाँ पे कॉल करता है for the creation of an India data set programme. इसके अंदर दोस्तों जितने भी यहाँ पे नॉन पर्सनल या फिर कोई भी एनोनमस डेटा सेट आ गया, हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट की तरफ से कोई उसकी एंटिटी है उसकी तरफ से आ जाता है, उसे इसके अंदर कलेक्ट किया जाएगा। जो भी डेटा आप कह सकते हैं हमारे इंडियन सिटीजन या फिर जो इंडिया में है उनकी तरफ से आता है, उन सभी को आप कह सकते हैं इसके अंदर रखा जाएगा। प्राइवेट कंपनी जो है दोस्तों उन्हें यहाँ पे एनकरेज करा जाएगा कि वो ऐसा डेटा जो कि यहाँ पे नॉन पर्सनल है या फिर जो आप कह सकते हैं एनोनमस डेटा रहता है उसको शेयर कर सकें। नॉन पर्सनल जो डेटा है दोस्तों वो यहाँ पे आप कह सकते हैं आता है इस प्रोग्राम के अंदर और वो एक्सेसिबल रहेगा स्टार्टअप्स के लिए, इंडियन जो रिसर्च है दोस्तों उनके लिए। अब आपको एक बात बता दूं मैं कि नॉन जो पर्सनल डेटा होता है वो एक ऐसा सेट होता है डेटा का जिसके अंदर किसी की भी पर्सनल आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन नहीं होती है। इसका क्या मतलब हुआ पर्सनली आइडेंटिफाइबल इंफॉर्मेशन? तो देखिए दोस्तों, मान लीजिए अगर मैं एक व्यक्ति हूं और मुझे आपका, आप कह सकते हैं सरनेम पता लग गया, ओके, अब मुझे आपका सरनेम पता लग गया है तो मैं इससे क्या कर सकता हूं? मेरे पास कोई आप कह सकते हैं कुछ है ऐसा जिससे मैं आपका तुरंत पता लगा लूंगा कितने होंगे कॉमन नेम के, कॉमन सरनेम के, तो वो एक आप कह सकते हैं नॉन पर्सनल डेटा में आ गया। एक और एग्जांपल ले लीजिए, मान लीजिए मुझको आप कह सकते हैं ये पता लग गया कि आप व्यक्ति हैं और आपने आप कह सकते हैं कोई डिग्री ले रखी है, वो एक डेटा में पता लग गया। अब उस डिग्री के लिए कितने लाखों करोड़ों लोग होंगे तो मैं आपको आइडेंटिफाई नहीं कर पाऊंगा। लेकिन वहीं अगर हम लोग बात करते हैं पर्सनल डेटा के बारे में, तो अगर मुझे आपका फ़ोन नंबर पता लग जाता है तो मैं आपसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकता हूं। अगर मुझे आपका अकाउंट नंबर पता लग जाता है तो मैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकता हूं। ये हो गया दोस्तों पर्सनल डेटा। इस तरीके से यहाँ पे बोला गया है कि जो भी नॉन पर्सनल डेटा रहेगा उसको यहाँ पे गवर्नमेंट से शेयर करा जाए। अब देखिए दोस्तों आईडीएम हो गया, इंडिया डेटा मैनेजमेंट ऑफिस। तो देखिए दोस्तों ये एक ड्राफ्ट है कि हम लोग यहाँ पे क्रिएट करेंगे आईडीएमओ को, जो कि यहाँ पे पूरे तरीके से चार्ज लेगा डिज़ाइन का और मैनेज करने का इंडिया के डेटा सेट के प्लेटफॉर्म को। तो इस तरीके से ये ऑफिस हमें देखने को मिलेगा। साथ ही दोस्तों आईडीएमओ जो है वो प्रिस्क्राइब रहेगा अपने खुद के रूल्स और स्टैंडर्ड्स को लेके, जिसके अंदर यहाँ पे जितनी भी एनोनमस स्टैंडर्ड आते हैं हमारे अलग अलग एंटिटीज़ के, चाहे वो गवर्नमेंट की हो या प्राइवेट की हो, वो सब इसके अंदर आएगा। और सेफ्टी और ट्रस्ट के पर्पज़ के लिए कोई भी यहाँ पे जो नॉन पर्सनल डेटा है वो शेयर करा जाएगा किसी एंटिटी के साथ अपने अलग अलग प्लेटफॉर्म से, जो भी उसे डेजिग्नेटेड हैं और ऑथराइज्ड रहें दोस्तों आईडीएमओ के द्वारा, वही आप कह सकते हैं उन्हीं से जो शेयर है डेटा वो पॉसिबल हो पाएगा। नो सेलिंग ऑफ डेटा दोस्तों, ये सबसे सिग्निफिकेंट चेंज है। इसके अंदर दोस्तों नए ड्राफ्ट में बताया गया है कि कोई भी यहाँ पे आप लोगों को जो कॉन्टियस प्रोविजन हमें देखने को मिले हैं जो कि हमारे ओल्ड क्राफ्ट में थे, ड्राफ्ट में थे, जिसके अंदर सेलिंग डेटा कलेक्ट किया जाता था सेंट्रल लेवल पर ओपन मार्केट में, तो इन चीज़ों को भी मना करा गया है। ओके, तो अब यहाँ पे आपको बता दूं कि कुछ ये ड्राफ्ट के अंदर पॉलिसीज़ हैं ये बताई गई हैं और इंतजार किया जा रहा है कि पब्लिक जो है वो अपना feedback या जो भी कुछ है वो इसके तहत बताए। अब दोस्तों इसके अंदर सजेशन आए कुछ। अब सजेशन में क्या बताया गया कि यहाँ पे कंसल्टेटिव जो प्रोसेस रहेगी इन्फॉर्म करने की आईडीएमओ की, वो रहनी चाहिए। दूसरा दोस्तों एक ऐसा प्रोविजन लाया जाए जिससे हम लोग harnessing जो फ्यूचर पोटेंशियल है इंटीग्रेटेड डेटा सेट का, या फिर जिसके अंदर क्लैरिफिकेशन आ गया, कोई एंगेजमेंट रहती है प्राइवेट पेयर की, उसे बताया जाए। और इसके साथ साथ इन्फॉर्मेशन और क्लैरिटी रखी जाए, जो भी ऑपरेशन करते हैं आप कह सकते हैं इंडिया डेटा मैनेजमेंट ऑफिस, इन सभी के अंदर पूरी ट्रांसपेरेंसी रहनी चाहिए। तो ये सारे कुछ सजेशन हैं जिन्हें इसके अंदर बताया गया है। एक्सेस रहेगा दोस्तों annotated data set for AI innovation, okay, artificial intelligence का, उसके लिए भी यहाँ पे। और एक्टिव कोलैबोरेशन रहेगा सभी प्राइवेट सेक्टर के साथ, सोशल इंपैक्ट फर्म्स के साथ, जिससे कि हम लोग बिल्ड कर सकते हैं एक डेटा कैपेसिटी को। ये है दोस्तों कुछ यहाँ पे सजेशन जो कि इंक्लूड आते हैं या फिर इंक्लूड हैं इसके अंदर। ओके, आई होप दोस्तों कि अब जो है बातें आपको क्लियर होगी होंगी कि आखिर मैं क्या कहना चाहता हूँ या फिर जो बातें हैं वो। अगर अभी आपका कोई डाउट है तो उसको जरूर क्लियर कीजिए मुझसे कमेंट सेक्शन में अपने डाउट वगैरह पूछ कर। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and take care.